Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Dragon King सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, जीजी उन सभी लाइंस को खत्म कर देता है और बोलता है ये तो कुछ ज़्यादा आसान था। वैसे होशियारी मार रहा होता है युआनन के सामने। युआनन बोलती है कि तुम मेरे रास्ते को ब्लॉक कर रहे हो। जीजी ऐसे सैड हो जाता है, जायान हंस रही होती है। तो एपिसोड नंबर नाइन्टी नाइन की स्टार्टिंग होती है। ऐसे जो टावर अटैक टीम थी वो छह फ्लोर्स को पास करके नाइन्थ फ्लोर में एंटर कर गई। गुयू बोल रही होती है कि ध्यान से, जो नाइन्थ फ्लोर है स्पिरिट साउल टावर का, ये खतरनाक है। यहाँ का ट्रायल काफी ज्यादा मुश्किल होगा उनसे जो हमने अभी तक फेस की है। इस ट्रायल में हमें साथ में मिलकर अटैक करना पड़ेगा। जायान सोच रही होती मुझे पता नहीं कि मैं सही साउल को मिल पाऊंगी इस ट्रायल में कि नहीं। तभी ऐसे डोर ओपन हो रहा होता है। वुलिन बोलता है कि जो लेवल है इस साउल बीस्ट का और इसकी साउल पावर कुछ ज़्यादा पावरफुल है, मुझे लगता है कि हमारी टीम के दो या कोई डील कर पाएंगे, हमें मिलकर अटैक करना पड़ेगा। तभी कुछ बेयर टाइप बीस्ट वहाँ पे आ जाते हैं। वुलिन बोल रहा होता है कि ये तो साउल बीस्ट है चार, इनकी बॉडीज तो पूरे तरीके से फर से भरी हुई है, ये आइस बियर्स हैं, ये कुछ ज़्यादा पावरफुल साउल बीस्ट होते हैं जो कि नेदरलैंड्स में पाए जाते हैं। जिस बोल रहा होता है कि ये कुछ ज़्यादा बड़े हैं, इनकी cultivation level three thousand year की होगी। गुयू बोल रही होती है कि तुम्हें क्या लगता है जायान? वो देख रही होती है जायान की तरफ। जायान बोलती है कि छोटे बेयर, ये बेयर तो कितने ज़्यादा ग्रेट हैं और क्यूट हैं, मैं इसको हग करना चाहती हूँ। जीजी ने पकड़ा होता है जायान को और बोल रहा होता है कि शांत हो जाओ। वुलिन बोल रहा होता है क्या इस साउल बीस्ट को हम क्यूट बोल भी सकते हैं क्या? वो सभी को बोल देता है कि ध्यान से, ये जो आइस बियर्स हैं ये कुछ ज़्यादा इंटेलिजेंट है बाकी साउल बीस्ट से जिनसे हमने अभी तक फाइट की है। वो जो बेयर होते हैं वो अपने मुंह से कुछ आइस का अटैक शूट कर रहे होते हैं। वुलिन बोलते हैं कि ये तो ब्लिजर्ड है। तभी गुयू फायर की वॉल को क्रिएट कर देती है, पर एक बेयर का अटैक उसकी फायर वॉल को डिस्ट्रॉय कर देता है। गुयू बोल रही होती है कि नहीं मैंने रोक नहीं पा रही हूँ। वुलिन बोलते हैं कि शांत हो जाओ गुयू, ये आइस बेयर कुछ ज़्यादा ही तेज दिमाग के हैं, ये सामने सामने से हमारे ऊपर अटैक नहीं करना चाहते हैं, पर ये अपने ब्लिजर्ड को यूज़ कर रहे हैं, इस आइस अटैक को यूज़ कर रहे हैं ताकि हम धीरे धीरे कमज़ोर हो जाएं। जायान तुम युआनन के साथ अटैक करो और जैंग्यू के साथ। गुयू तुम जू को प्रोटेक्ट करो और जीजी को प्रोटेक्ट करो, हम अलग अलग होकर फाइट करते हैं। वुलिन बेयर को देख लेता है, बेयर भागने की कोशिश कर रहा होता है तो वुलिन बोलता है क्या तुम भागना चाहते हो? अपने ब्लू सिल्वर ग्रास से उस बेयर को पकड़ने लगा होता है, पर वो जो बेयर होता है वैसे बॉल में कन्वर्ट होकर जल्दी जल्दी मूव कर रहा होता है। वुलिन सोच रहा होता है कि तो कुछ ज़्यादा तेज है, मेरे को ध्यान से इसे पकड़ना पड़ेगा। वुलिन बिल्कुल उसके सामने पहुंच जाता है और अपने गोल्डन ड्रैगन क्लो को यूज करता है। बेयर भी पंच करता है। वुलिन और बेयर के पंच के बीच में एक कोलिजन होती है। वुलिन पीछे की तरफ खिसक जाता है और सोच रहा होता है कि जो आइस बेयर की पावर है तो कुछ ज़्यादा पावरफुल है। वुलिन सोच रहा होता है कि चलो dragon shock the heaven attack को यूज करता हूँ। अपने हाथ में ऐसे एनर्जी ला रहा होता है और आगे की तरफ शूट कर देता है एनर्जी को। वो बेयर ऐसे चुपचाप खड़ा होता है, बाकी सब देख रहे होते हैं। तब जो बेयर होता है वो बैठ जाता है। उस बेयर की आइस ग्लो होती है। सभी वुलिन को ध्यान देने के लिए बोलते हैं। वुलिन उसके अटैक को डोज कर लेता है। उस बेयर ने अपने ग्लो का अटैक कर दिया होता है। वुलिन पर्पल डीमन आइस को यूज करता है और मेंटल अटैक कर देता है उस बेयर के ऊपर। वो अपनी ब्लू सिल्वर ग्रास को भी साथ में यूज कर देता है और उस बेयर को पूरी तरीके से बांध देता है। वो बेयर को ज्यादा गुस्सा होता है पर अपने आप को छुड़ा नहीं पा रहा होता। फिर ऐसे कुछ टाइम के बाद जो आइस बेयर होता है वो रो ही रहा होता है और जो आइस का स्टॉर्म था वो धीरे धीरे कमजोर हो गया। और दूसरी जगह पे जू जायान के कवर में युआनन और यू ने बाकी के तीन आइस बियर्स को ख़त्म कर दिया था। यू बोल रहा होता है कि मैंने तुमसे एक ज़्यादा पीटा है। युआनन पूछ रही होती है क्या तुमने इस बियर को इसीलिए बांधा क्योंकि तुम इसे रखना चाहते हो। वुलिन बोल रहा होता है कि अभी के लिए बांधते ही हैं ताकि हम थोड़ा सा रिकवर कर जाएं और रेस्ट कर लें। क्या तुम श्योर हो जायान तुम इसे चाहते हो? जायान बोल रही होती है कि वेल मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं आइस बियर को अपनी second soul spirit ring choose करूंगी। वो उस आइस बियर के सर के ऊपर हाथ रखती है और बोलती है तुम कुछ ज़्यादा क्यूट और चबी लग रहे हो, तुम कितने ज़्यादा प्यारे हो, क्या तुम मेरी स्पिरिट साउल बनोगे? मैं तुम्हें अच्छे से ट्रीट करूंगी। वो बेयर हैरान हो जाता है। जायान बोल रही होती है अगर तुम नहीं चाहते हो तो मैं तुम्हें ख़त्म क्यों नहीं कर देती, वो ज़्यादा सही रहेगा। वो बेयर ऐसे ही मना कर रहा होता है, मतलब डर गया होता है। जायान अपने आइस से एक स्पाइक बनाती है और बोल रही होती है कि जो स्पिरिट साउल टावर है वो मुझे आइस बियर साउल को दे ही देगा एज अ रिवॉर्ड जब मैं पास कर लूंगी यहाँ इस चैलेंज को। तो तो ये सही है, मैं तुम्हें ख़त्म क्यों नहीं कर देती? अब बताओ मुझे बेयर, तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें अपनी स्पिरिट साउल बनाऊं? वो बेयर फिर हाँ कर देता है और ऐसे ही एक लाइट ग्लो होती है, वो बेयर कुछ ज़्यादा छोटा हो जाता है। जायान बोल रही होती है क्या मतलब तुम्हारा, तुम मेरी स्पिरिट साउल बनना चाहते हैं ना? वो जो बेयर होता है वो ऐसे डर के मारे हाँ कर ही देता है। जायान उसे हक कर लेती है और बोलती है कितना ज़्यादा ग्रेट, अब से तुम मेरी साउल हो, स्पिरिट साउल, अब तुम अपने वर्ड से पलट नहीं सकती हो, तुम हमेशा मेरे साथ ही रहोगे। बाकी भी हैरानी से उस सिचुएशन को देख रहे होते हैं कि क्या ड्रामा हो रहा है। ऐसे अनाउंसमेंट होती है कि नाइन ट्रायल क्लियर कर लिया तुमने, तुम चूज कर सकते हो कि तुम three thousand year ice bear spirit soul को एब्जॉर्ब करना चाहते हो या फिर कंटिन्यू मतलब आगे बढ़ना चाहते हो। जायान बोल रही होती है कैप्टन मैं आइस बियर स्पिरिट साउल को एब्जॉर्ब करना चाहती हूँ, मेरे को टाइम लग जाएगा। वुलिन बोल रहा होता है कि बताओ मुझे तुम्हें क्या लगता है हम क्या करें। वो ये बोल रही होती है कि युआनन भी चाहती है कि हम अटैक करें टावर को, तो हमें कंटिन्यू करना चाहिए। जायान ठीक होगी, हम अगर उसे यहाँ पे छोड़ के भी चल जाएं फिर भी उसे बाहर भेज दिया जाएगा जैसे ये अपनी स्पिरिट साउल के साथ फ्यूजन को कंप्लीट कर लेगी। वुलिन बोलते ठीक है हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। ऐसे ही जो डोर होता है वो ओपन हो जाता है। जिसे बोल रहा होता है कि ये जो होल है तो कम्प्लीटली डिफरेंट है, यहाँ पे सिर्फ एक बड़ा सा दरवाजा है। वुलिन बोल रहा होता है कि हम सिर्फ एक ही बीस्ट को फाइट करेंगे अब से, तो ध्यान देना। तभी एक बीस्ट अंदर आ जाता है। जिसे भी हैरान होता है। गुयू बोल रही होती है तो डीमन लिजर्ड ड्रैगन है। वुलिन बोल रहा होता है मैं इसे हैंडल करता हूँ। युआनन बोल रही होती है, गुयू बोलती है कि करने दो इसे हैंडल, इस टाइम को हम रेस्ट करने के लिए यूज करते हैं। वुलिन उस ड्रैगन की तरफ चल पड़ता है अटैक करने के लिए। वो अपने आप को एनर्जी से कवर कर लेता है। वो जो ड्रैगन होता है वो पहले डर जाता है पर फिर वो भी वुलिन की तरफ अटैक करने लगा होता है। वुलिन अपने हाथ को क्लो में कन्वर्ट कर देता है गोल्डन ड्रैगन और उसके सर पे अटैक करता है। वो जो ड्रैगन होता है वो एक ही अटैक में ऐसे ढेर हो जाता है। वुलिन उसकी एनर्जी को अब्जॉर्ब करने लग पड़ता है। वुलिन सोच रहा होता है कि अभी अभी एक बहुत ज्यादा वार्म सी एनर्जी इस डीमन लिजर्ड ड्रैगन से मेरी बॉडी के अंदर आई, इससे मेरे ब्लड एसेंस में कुछ चेंज आया है। यू बोल रहा होता है तो कुछ कूल है। युआनन सोच रही होती है कि टांग वुलिन के सामने डीमन लिजर्ड ड्रैगन तो एक पेपर का पीस लग रहा था। जैसे ही आगे की तरफ गया इसने आसानी से उसे डिफीट कर दिया। ये तो सच्ची मुच्ची अनइमेजिनेबल है। फिर ऐसे इलेवन डोर ओपन हो जाता है। जिसे बोल रहा होता है कि ये तो एक बहुत बड़ा डोर है टेंथ लेवल की तरह। वुलिन बोल रहा होता है कि मुझे कोई भी खतरनाक सी फीलिंग आ ही नहीं रही है अब। वो अपने आप को और बाकियों को ब्लू सिल्वर ग्रास के बैरियर में कवर कर लेता है और बोलता है सभी ध्यान से। तभी जो डोर होता है उससे एक अटैक रिलीज होता है। उन्होंने एक डिफेंसिव बैरियर बना लिया होता है अपने आप को बचाने के लिए। वुलिन बोल रहा होता है देखो ये ये तो एक थंडर बीस्ट है, वो एक थंडर माउस होता है। जिसे बोल रहा होता है कि इस थंडर बीस्ट के साथ फाइट करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। वेल स्पिरिट पगोड़ा कितनी ज़्यादा खतरनाक चीज़ है, उनके पास ऐसा रियल साउल बीस्ट भी है। वो जो बीस्ट होता है वो अपने थंडर से अटैक कर रहा होता है। तभी यू अपनी एंजल सोल को यूज़ कर रहा होता है और युआनन अपनी फॉलन एंजल मार्शल सोल को यूज़ कर रही होती है। वो दोनों डिफरेंट अटैक्स को शूट कर देते हैं। एक प्योर लाइट होती है और एक डार्क लाइट होती है। वो दोनों अटैक आपस में टकराते हैं और गायब हो जाते हैं। युआनन सोच रही होती है कि क्या हुआ, मेरा अटैक खत्म हो गया, ये कैसे हो सकता है। वो दोनों एक दूसरे के ऊपर चिल्ला रहे होते हैं और ऐसे बहसने लग पड़ते हैं। वैसे बोल रहे होते हैं कि तुमने क्यों अटैक किया, तुमने क्यों अटैक किया। जी सोच रहा होता है कि इनकी मार्शल सोल्स तो आपस में चलती नहीं है, ऐसा लग रहा है कि मेरे को खुद अटैक करना पड़ेगा। वो जल्दी से अटैक करने के लिए जा रहा होता है उस माउस की तरफ, पर वो माउस थंडर का अटैक कर रहा होता है। पहले पिकाचू की याद दिला रहा है। जीजी अपने डैगर से अटैक कर रहा होता है उसके ऊपर। तभी जो माउस होता है वो जीजी को एक थंडर केज में बंद कर लेता है अपने साथ। वुलिन अपने स्नेक को भेज के जीजी को बचा लेता है। जीजी बोल रहा होता है बॉस जो गोल्ड लाइट तुमने इसे नाम दिया वो जरा भी सूटेबल नहीं है तुम्हारे स्पिरिट सोल के लिए। देखो कितने ज्यादा हिस करता है ये, तुम इसका नाम चैटर बॉक्स क्यों नहीं रख देते, क्योंकि ये चुप रहता ही नहीं है। कोई बोल रही होती है कि तुम हो चैटर बॉक्स, ऐसे गोल्ड सॉन्ग क्यों नहीं बोलते हम इसे। वुलिन बोल रहा होता है कि चैटर बॉक्स नाम अच्छा नहीं है क्या। गोल्ड लाइट ऐसे कुछ ज्यादा खुश हो रहा होता है। गुयू बोलती है कि देखो इसे नाम पसंद है। वुलिन फिर उसका नाम गोल्ड सॉन्ग रख देता है। फिर वो जो थंडर माउस होता है वो अपना अटैक यूज करने लगा होता है। वुलिन बोल रहा होता है सभी ध्यान से, ये बड़ा अटैक करने लगा है। वो ऐसे खतरनाक सी थंडर अटैक कर रहा होता है हर जगह पे, उसकी बिजली हर जगह टकरा रही होती है। गोल्ड सॉन्ग सामने होता है, वुलिन टेंशन में आ जाता है। ऐसे गोल्ड सॉन्ग छुप रहा होता है। तभी वुलिन अपनी ब्लू सिल्वर ग्रास से उस माउस को बांधने की कोशिश कर रहा होता है। सभी को ध्यान देने के लिए बोलता है। वो जो अटैक होता है वो थंडर को पूरी तरीके से खत्म कर देता है। वो गोल्ड सॉन्ग का अटैक होता है एक्चुअली में। गुयू सोच रही होती है कि ये तो एलिमेंटल स्ट्रिपिंग को यूज कर रहा है। हर जगह ब्लू सिल्वर ग्रास होती है। वुलिन बोल रहा होता है युआनन अपने डायमंड टाइटन को यूज करो। युआनन उस माउस के ऊपर अटैक कर देती है। वो माउस पीछे जाकर टकराता है। तभी you light judgement को यूज करता है, जीजी लाइट ड्रैगन ब्लेड को यूज करता है उस माउस के ऊपर। वो माउस जल्दी से वहां से गायब हो जाता है। वुलिन बोल रहा होता है क्या हुआ, वो गायब हो गया। ऐसे अनाउंसमेंट होती है कि इलेवन ट्रायल क्लियर होता है, वो पास हो जाते हैं, वो गुस्सा खुश होते हैं। युआनन बोल रहा होता है क्या तुम कंटिन्यू कर सकते हो। वुलिन बोल रहा होता है चाहे कुछ भी हो हमें अपना बेस्ट करना है। जायो सभी को बंस दे रहा होता है और बोलता है कि अपनी साउल पावर को रिकवर करो। वैसे खा रहे होते हैं। वुलिन बोल रहा होता है कि तुम्हारी तरह फूड टाइप साउल मास्टर को लाना अच्छा आइडिया था।
अगर तुम्हारे पोक बर्न्स नहीं होते तो हमारी सोल पावर को रिकवर करना मुश्किल हो जाता और हम ऐसे फ्लोर्स को पास नहीं कर पाते। जाय बोल रहा होता है कि खाते रहो। फिर वो बोलता है एक मिनट रुको, मेरे पास रेड बर्न्स भी हैं। वो अपनी एनर्जी को यूज़ कर रहा होता है बर्न्स के साथ और बोल रहा होता है कि ये ज़्यादा अच्छे हैं, तुम्हारी फिजिकल स्ट्रेंथ और सोल पावर को इंक्रीज कर सकते हैं। ऐसे जो बूस्ट है तुम्हारी फिजिकल स्ट्रेंथ का वो सिर्फ तीस से पचास परसेंट का ही होगा और तुम्हारी सोल पावर बीस से इंक्रीज होगी। पर तुम्हें एक चीज़ पता करनी है कि इफेक्ट अच्छे हैं पर ये सिर्फ तीन मिनट तक ही रहेंगे और जब इसका इफेक्ट ख़त्म हो जाएगा तो तुम कमज़ोर हो जाओगे थोड़ी देर के लिए। और बाकी जो टाइम है, जितने टाइम तक ये रहेगा वो लोगों के ऊपर भी डिपेंड करता है। और एक और बात है, अगर तुम अपनी स्पिरिचुअल पावर के ऊपर रिलाई करते हो लड़ने के लिए और तुम्हारी बॉडी स्ट्रॉन्ग नहीं है तो तुम्हारी जो वीकेंड स्टेट होगी वो एक घंटे तक भी रह सकती है। वुलिन सुन के गुस्सा खुश हो जाता है और जाओ को हग कर लेता है। वो बोलता है कि मेरी किस्मत अच्छी थी कि मैं तुम्हें अपने साथ लाया और मैं तुम्हें जानता हूँ। जायो बोल रहा होता है वुलिन ऐसे वर्ड्स मत बोलो। वो बाकी की तरफ देख रहा होता है, बाकी भी उसे थम्स अप दे देते हैं और बोलते हैं कि तुम्हारी साउल स्किल कुछ ज़्यादा अमेजिंग है। फिर वो ट्वेल्थ ट्रायल के लिए प्रिपेयर कर रहे होते हैं। एक बहुत बड़ा एप वहाँ पे आ जाता है। युआनन भी उसकी तरफ देख रही होती है। वेल इनकी फाइट होने वाली है। सो गाइस ये एपिसोड इतना था, अब नेक्स्ट डालता हूँ मैं कुछ दिनों में, तब तक मिलते हैं आपसे, बाय।